Hello students, welcome back to PrepON. चलिए, we are doing revision of Indian history. We have done up to Buddhism and Jainism, वहाँ तक हम कर चुके हैं। Quick revision for your exam which is very very near. चलिए आज करते हैं सिक्स सेंचुरी बीसी के बारे में बात कर रहे थे। पिछले लेक्चर में मैंने आपको बताया कि दो तरीके के बदलाव हुए थे, एक राजनीतिक बदलाव और एक religious transformation. In the religious transformation there was emergence of uh, new kinds of thoughts and philosophies against the Vedic practices and thoughts. Of them, two could gain ground in the form of Buddhism and Jainism. Second change was political transformation, and the political transformation could be seen in the form of age of transformation, in the form of state formation. In the form of state formation. उस समय राज्य बनने लगे हैं। वो जो कबायली सिस्टम था, वैदिक पीरियड के जो कबीले थे, वो मिल मिल के राज्य बनाने लगे हैं, बड़े-बड़े राज्य बनाने लगे हैं। और सोलह सिक्स सेंचुरी का जो भारत था वो षोडश महाजनपदों में बटा हुआ था। षोडश महाजनपद पूरे भारत में षोडश महाजनपद हुआ करते थे। सोलह महाजनपदों में से चार बड़े थे, अवंती, वत्स, कौशल एंड मगध। इसमें मगध साउथ बिहार होता है, उधर काशी बनारस होता है, उधर कौशल हुआ करता है, अवंती मध्य प्रदेश का एरिया है, उसके नीचे साउथ ईस्ट में चेदी वंश होता है, जो दक्कन का एरिया है अश्मक कहलाता है उस समय, राजस्थान को मत्स्य कहते हैं, हरियाणा रीजन को कुरु कहते हैं, उधर सेंट्रल यूपी में पांचाल होता है, गांधार है, काम्बोज है। इस तरीके से बहुत सारे च-, महाजनपद इस समय हुआ करते हैं। चार कुछ इंपॉर्टेंट हुए। अवंती, अवंती की कैपिटल का नाम अवंतिका, जिसका ओरिजिनल नाम आजकल कहते हैं उज्जैन या उज्जैनी, उस समय नाम अवंतिका था। यहाँ का राजा प्रद्योत महासेन हुआ करता है। दूसरा वत्स किंगडम जो है, जो वत्स किंगडम हुआ करता है, ये कौशाम्बी है, इसकी कैपिटल कौशाम्बी जिला है। और कौशल जो है वो उसकी कैपिटल श्रावस्ती हुआ करती है, जो नेपाल से मिला हुआ एरिया है। और मगध साउथ बिहार होता है। ये चार होते हैं। कभी-कभी मगध के बारे में डिटेल में पढ़ लेंगे हम, कभी-कभी इनके कैपिटल मैच करा लिए जाते हैं। अवंती की कैपिटल उज्जैनी है, ओरिजिनल नाम अवंतिका है। वत्स की कैपिटल कौशाम्बी है, कौशल की राजधानी श्रावस्ती है और मगध अलग से होता है। जो, अ, गौतम बुद्ध की जो कपिल वस्तु है वो कौशल राज्य में ही आता है। जो उनका कबीला सिस्टम है, शाक कपिल वस्तु, वो कौशल राज्य में ही आया करता है। तो इस तरीके से चार राज्य होते हैं इन, और चार बड़े होते हैं, बाकी ये ग्रेजुअली इनमें मगध सबको कैप्चर कर लेता है। अब मगध पे शासन करने वाली पहले डायनेस्टी का नाम हर्यंक डायनेस्टी है। पहले शासक मगध के हर्यंक हैं और उनका फाउंडर है बिंबिसार। बिंबिसार तब मगध का शासक है जब बुद्ध और महावीर अपने फिलोसफिकल सिस्टम का प्रचार कर रहे हैं। तो कभी-कभी पूछ लेते हैं कि बुद्ध महावीर के समय कौन सा राजा हुआ करता था मगध में? It was Bimbisara. इसकी कैपिटल राजगीर थी। राजगीर का रियल नाम गिरिव्रज होता है, पांच गिरियों से घिरा हुआ। इसके चारों तरफ पांच पहाड़ियां हैं, तो इसका नाम गिरिव्रज या आजकल राजगीर कह देते हैं। ये पहली कैपिटल हुआ करती थी। इसके बाद आता है इसका बेटा अजातशत्रु। इसने कैपिटल अजातशत्रु नई कैपिटल बनाना चाहता है और पाटलिग्राम में वो ट्रांसफ़र कर देता है अपनी कैपिटल को, अपनी पाटलिग्राम में कैपिटल बनाना चाहता है अजातशत्रु। और ये पहली बुद्धिस्ट काउंसिल भी कराता है, लेकिन ये कौशल राज्य को कैप्चर कर लेता है। मतलब जो कौशल राज्य था वो कैप्चर हो जाता है। इससे पहले एक छोटा राज्य अंग हुआ करता था। अंग मतलब आज का भागलपुर जिला, ये बिंबिसार ने ही कैप्चर कर लिया था। कौशल राज्य कैप्चर कर लेता है अजातशत्रु और नई कैपिटल बनाने के लिए जगह की चुनाव, जिसका नाम पाटलिग्राम था। इसके बाद उदयन नाम का राजा आता है, ये पाटलिपुत्र की फाउंडेशन रख देता है। उदय उदयन द थर्ड किंग और you can say one of the kings of Haryanka dynasty laid the foundation of Pataliputra, even though the site was decided by Ajatashatru. अगली डायनेस्टी आती है शिशुनाग डायनेस्टी। इसका फाउंडर शिशुनाग है। कैपिटल उनकी ये अवंती कैप्चर कर लेता है, मतलब वो जो मैंने बताया था आपको, ये मगध होता है, कौशल कैप्चर हो जाता है, ये अवंती भी कैप्चर कर लेते हैं और वत्स पहले ही कैप्चर हो जाता है। इस तरीके से by the time of Shishunaga this whole of this area had become the Magadhan empire. Gradually Magadh बढ़ता जा रहा है। इसी में एक राजा होता है काल अशोक, जिसने सेकंड बुद्धिस्ट काउंसिल कराई थी। तो ये थी सेकंड डायनेस्टी ऑफ मगध। इसके बाद आते हैं नंदाज। नंदा इंडस के बॉर्डर से लेकर उड़ीसा तक रूल करते हैं। भारत में पहली बड़ी एम्पायर बनाने वाले जो शासक थे वो नंदाज थे। नवनंदा कहलाते हैं, नौ शासक होते थे। इनका फाउंडर कोई महापद्म नंद हुआ करता है और इसी में आठ राजा और होते हैं। आखिरी था धनानंद। जब धनानंद रूल कर रहा है तभी 326 ईसी के आसपास भारत बीसी के आसपास पहुंचा है भारत में अलेक्जेंडर। अलेक्जेंडर 326-27 के आसपास आता है जब मगध का राजा धनानंद हुआ करता है और भारत का मेजर पार्ट नॉर्थ इंडिया नंदों के पास हुआ करता है। अलेक्जेंडर मैसिडोनिया ग्रीक रीजन से आया है। म, ये तक्षशिला कैप्चर कर लेता है, राजा अम्भी से तक्षशिला कैप्चर कर लेता है, जो कि बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी मानी जाती थी उस समय। फिर ये झेलम का युद्ध लड़ता है, इसका नाम बैटल ऑफ हाइडेप्सिस है, क्योंकि ग्रीक लोग झेलम को हाइडेस हाइडेस्पिस रिवर कहते हैं, तो इस बैटल ऑफ झेलम को हाइडेस्पिस भी कह देते हैं, जिसमें वो झेलम के राजा पोरस को हरा देता है, जो बहुत फेमस बैटल हुआ करती है राज अलेक्जेंडर और सिकंदर और पोरस की। आगे बढ़ता है, ब्यास नदी पहुंचता है। ब्यास नदी पर जब ये नंदों से लड़ाई इसकी हो सकती है, उससे पहले इसकी आर्मी में विद्रोह हो जाता है। इस विद्रोह को ये दमन नहीं कर पाता है और ब्यास नदी से ही वापस चला जाता है। इसका नंदों के साथ कोई संग्राम नहीं हुआ है, कोई बैटल नहीं होती है। ये मेन लैंड इंडिया में एंटर नहीं कर पाता है। इसकी आर्मी का विद्रोह हुआ था, इसीलिए कह देते हैं the king who could defeat the whole world was defeated by his own man, अपने लोगों से हार गया था, चला जाता है और इसकी जल्दी ही डेथ हो जाती है। ये अलेक्जेंडर अरिस्टोटल का शिष्य भी माना जाता है, अरस्तु जिसे कह देते हैं। इसी के समय हुआ करता है एक धनानंद की कोर्ट में एक चाणक्य हुआ करता है और कौटिल्य विष्णुगुप्त भी कह देते हैं। वो कौटिल्य आचार्य है तक्षशिला का और धनानंद का पॉलिटिकल एडवाइजर भी माना जाता है उसे। जो भी किस्से कहानी वगैरह होते हैं उससे पता लगता है Kautilya wanted to create a very big empire on Jambudweep, Bharat को जम्बूद्वीप कह देते हैं। इसलिए वो चुनाव करता है एक ऐसे व्यक्ति का जो उसकी इस जम्बूद्वीप पे बड़े राष्ट्र की कामना को पूरी कर सके। वो चौदह साल का बालक चंद्रगुप्त मौर्य दिखाई पड़ता है, जिसको वो तैयार करता है। राजा के गुण उसमें दिखाई पड़ते हैं, उसे वो हर and on every aspect of governance and administration he nurtured him, mentored him, and finally when he came of age, he you can say he conspired with the help of Chandragupta Maurya the overthrowing of Dhanananda. This way 321 BC में धनानंद को हटा दिया जाता है। Chandragupta Maurya defeated Dhanananda, hence laid the foundation of fourth dynasty to rule over Magadha, that was Mauryan dynasty, जो एक सौ पिचासी बीसी तक रूल करेंगे। चंद्रगुप्त मौर्य पहला राजा है जिसके बारे में किताब लिखी गई है मुद्रा राक्षस, लिखी है विशाख दत्त ने। संस्कृत की किताब है मुद्रा राक्षस, लिखी है विशाख दत्त ने। इसमें बताता है क्या वो ट्रेनिंग दी गई थी, क्या वो पॉलिटिकल सिस्टम थे जिसके तहत चंद्रगुप्त मौर्य ने धनानंद को हराया था और मगध का राजा बना था। आगे चल के लिखता है इसे विशाख दत्त। इसी समय उत्तर पश्चिम भारत में एक सेल्यूकस नाम का राजा आ जाता है जो अलेक्जेंडर का आर्मी जनरल था। अलेक्जेंडर की डेथ के बाद वो उत्तर पश्चिम भारत क्लेम करने आ जाता है। तो सेल्यूकस की सेल्यूकस की एक लड़ाई होती है चंद्रगुप्त मौर्य के साथ, उसके बाद एक संधि भी साइन होती है। उस संधि के साथ कुछ एरियाज भी आदान प्रदान होते हैं, लेकिन साथ साथ एक बात ये तय होती है एक एम्बेसडर भारत में आएगा और एम्बेसडर का नाम मेगास्थनीज होता है। इसलिए ग्रीक कोर्ट से, सेल्यूकस की कोर्ट से पाटलिपुत्र पहुँचता है एक ग्रीक एम्बेसडर। कह सकते हैं पहला important traveller who came to India from foreign land was Megasthenes who came in the court of Chandragupta Maurya. Megasthenes यहाँ रहता है और अपना अकाउंट लिखता है ग्रीक भाषा में। अकाउंट का नाम इंडिका होता है। इस तरीके से इंडिका नाम की किताब ग्रीक भाषा में मेगास्थनीज लिखता है। काफ़ी कुछ सिस्टम्स के बारे में मेगास्थनीज लिखता है, सोशल सिस्टम्स के बारे में लिखता है। ये बताता है यहाँ पर सेवन क्लास सिस्टम होता है, वर्ण व्यवस्था जो चार क्लास सिस्टम थी उसे वो सेवन क्लास सिस्टम कहता है। कैसे मौर्यन आर्मी काम करती है, किस किस तरीके से सोसाइटी वगैरह है, इनके सब बारे में बताता है। लास्ट में चंद्रगुप्त मौर्य बन जाता है जैन धर्म का फॉलोवर। चंद्रगुप्त मौर्य के समय मगध में बहुत बड़ा अकाल भी पड़ा है, एक बहुत बड़ा अकाल पड़ता है। उस अकाल पड़ता है, अकाल की, अकाल के समय मैंने बताया था जैनिज्म में बहुत सारे जैन मॉन्क साउथ इंडिया जा रहे होते हैं। ऐसे में ही वो जो राजा चंद्रगुप्त मौर्य है वो भी जैन मॉन्क बन जाता है और भद्रबाहु के साथ वो भी कर्नाटक चला जाता है, वहीं रहता है। वहीं पे उसकी चंद्रगिरी हिल पर डेथ हो जाती है, जहाँ पर आज श्रवण बेलगोल नाम की जगह होती है, जहाँ पर एक बाहुबली की लंबी सी मूर्ति है जो पहले तीर्थंकर ऋषभनाथ के पुत्र कहलाते हैं। वही वो एरिया है जहाँ चंद्रगुप्त मौर्य और जैन मॉन्क्स पहुँचे थे फोर्थ सेंचुरी में, वहीं पे उसकी डेथ हो जाती है चंद्रगुप्त मौर्य की। साउथ इंडिया में जैनिज्म को ले जाने वाला मेन तौर पर चंद्रगुप्त मौर्य ही माना जाता है। श्रवण बेलगोल कर्नाटक के हासन जिले में होता है। लॉर्ड बाहुबली की यहाँ पर मूर्ति होती है और हर बारहवें साल यह एक फेस्टिवल होता है, महामस्तक अभिषेक कहते हैं इसे। महामस्तक अभिषेक ये साउथ इंडिया में जैनिज्म का सबसे इम्पॉर्टेंट फेस्टिवल माना जाता है। जैसे 12 साल बाद कुंभ होता है, महाकुंभ, ऐसे ही ये जैनियों का समझ लीजिए बड़ा इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है। महामस्तक अभिषेक, ये जो एक पत्थर की बनी हुई मूर्ति है लॉर्ड बाहुबली की, ये श्रवण बेलगोल में है। ये वही जगह है जहाँ पर कभी चंद्रगुप्त मौर्य गए थे। चंद्रगुप्त मौर्य के बाद इसका बेटा बिंदुसार राजा बनता है। बिंदुसार राजा बन जाता है। बिंदुसार का टाइटल मिलता है अमित्रोकेट्स। चंद्रगुप्त मौर्य को बोला गया है ग्रीक किताबों में सेंड्रोकोटस। सेंड्रोकोटस ग्रीक किताबों में चंद्रगुप्त मौर्य को वो सेंड्रोकोटस कहते हैं। चंद्रगुप्त मौर्य को सेंड्रोकोटस कहते हैं। ऐसे ही वो बिंदुसार को कहते हैं अमित्रोकेट्स। इसलिए कहते हैं क्योंकि बिंदुसार का जो इंडियन टाइटल था वो था अमित्र घात। जो अमित्र है उनके लिए वो घातक है, डेंजरस टू हिज एनिमीज। शायद अमित्रघात को वो अमित्रोकेट्स कह देते हैं। वो कहते हैं राजा का नाम अमित्रोकेट्स है, जबकि राजा का नाम बिंदुसार था। टाइटल उसका अमित्रोकेट्स होता है, अमित्रघात होता है। तक्षशिला में रिवोल्ट होता है। आ, मैंने बताया चंद्रगुप्त मौर्य के समय बहुत बड़ा अकाल पड़ा था। आ, मगध में, जिससे बहुत बड़ा पलायन हुआ था। लेकिन बहुत बड़ा रिवोल्ट हो जाता है in the time of Bindusara. मग एक तक्षशिला में रिवोल्ट हो जाता है। रिवोल्ट का दमन अल्टीमेटली अशोक करता है। अशोक का ब्रदर सुशीम ऐसे हालात पैदा कर देता है कि वहाँ विद्रोह हो जाता है। सुशीम नहीं विद्रोह कंट्रोल कर पाता है तो अशोक को भेजा जाता है। अशोक उसे कैप्चर दमन करता है। उसके बाद अशोक को अवंती राज्य का, मध्य प्रदेश का और तक्षशिला का भी गवर्नर बना दिया जाता है। बिंदुसार आजीवक संप्रदाय का फॉलोवर होता है। आजीवक संप्रदाय सिक्स सेंचुरी बीसी का एक संप्रदाय था जो नियतिवाद पे बिलीव करता था। नियतिवाद का मतलब होता है जो डेस्टिनी में लिखा है वो हो के रहेगा, कुछ भी बदलने वाला नहीं है। आपके actions can not bring any change to the course of events which are predestined to happen, ऐसा माना जाता है आजीवक संप्रदाय में। आजीवक एक विचारधारा थी जिसको फॉलो करता था बिंदुसार। बताया गया, एक आजीवक मॉन्क ने ये बताया है कि बिंदुसार के एक बेटे को जम्बूद्वीप का बड़ा राजा बनना है और आगे चल के अशोक भारत का पहला बड़ा राजा बनता है। अशोक बिंदुसार की डेथ होती है। चार साल तक बिंदुसार के बच्चों में वॉर ऑफ सक्सेशन चलती है। Ultimately Ashoka could win this war of succession by killing his brothers. बताया जाता है अपने भाइयों को मार के ही वो राजा बना है। दो सौ अड़सठ में अशोक राजा बनता है। अशोक का पीरियड दो सौ अड़सठ से दो सौ बत्तीस होता है। राजा आठ साल तक तो वो बहुत क्रूअल राजा की तरह शासन करता है, लेकिन आठवें साल में दो सौ इकसठ बीसी, दो सौ साठ बीसी में वो कलिंग वॉर लड़ता है। उड़ीसा का जो कोस्टल एरिया है वो कलिंग है। कलिंग वॉर में जो मारकाट होती है उससे उसके हृदय परिवर्तन होता है और वो वॉर छोड़ देता है। इसके बाद वो वॉरफेयर छोड़ देता है और कुछ समय बाद वो बुद्धिज्म में कन्वर्ट हो जाता है। बुद्धिज्म में कन्वर्ट होने वाला, करने वाला मॉन्क उपगुप्त है। अशोक कहता है कि मुझको कन्वर्ट किया है उपगुप्त ने। उपगुप्त मॉन्क का नाम वो लेता है जिसने अशोक को बुद्धिज्म में कन्वर्ट किया है। तो वो कलिंग वॉर के ढाई साल बाद अशोक बुद्धिज्म में कन्वर्ट हो जाता है। अपनी बात को, अपनी विचार को वो लोगों तक पहुंचाने के लिए बहुत सारे अभिलेख जारी करता है। इसलिए पूरे भारत में नेपाल से लेकर अफगानिस्तान के, अफगानिस्तान से लेकर बंगला, बंगला, बांग्लादेश, बंगाल से लेकर कर्नाटक तक अशोक के बहुत सारे अभिलेख मिल जाते हैं, जिससे भारत की जो टेरिटोरियल बाउंड्री थी वो भी पता लग जाती है। जहाँ जहाँ अभिलेख मिलते हैं वहाँ वहाँ तक अशोक का शासन हुआ करता है। इस तरीके से पूरे भारत में अशोक के अभिलेख मिल जाते हैं। कुछ पत्थर पे लिखे गए थे, कुछ पिलर्स पे लिखे गए थे। दो तरीके के अभिलेख थे, पिलर अभिलेख और स्तंभ लेख और शिलालेख, रॉक इंस्क्रिप्शंस एंड पिलर इंस्क्रिप्शंस। ज़्यादातर प्राकृत भाषा में है और ब्राह्मी लिपि में है। ब्राह्मी लिपि भारत की पहली लिपि मानी जाती है, जिसे मदर ऑफ ऑल स्क्रिप्ट्स भी कहते हैं। प्राकृत में ज़्यादातर प्राकृत में है, कुछ उत्तर पश्चिमी प्राकृत में है, कुछ महाराष्ट्रीय प्राकृत में है, मतलब लोकल लैंग्वेजेस में भी है, लेकिन ज़्यादातर प्राकृत भाषा में हुआ करते हैं और ब्राह्मी लिपि में हुआ करते हैं। अशोक के लेखों में अशोक को बोला गया है देव नाम पियदसी। हर लेख की पहली लाइन में लिखा हुआ है Thus speaks to you Devanam Piyadasi, आपसे बात करता है देवों का प्रिय। अशोक अपने लेखों में अपने आप को देवों का प्रिय कह, कहता है। बहुत दिन तक यही माना जाता रहा कि राजा का नाम देवनाम पियदसी है, लेकिन 1837 में 1837 में जब ईस्ट इंडिया कंपनी भारत के इतिहास का अध्ययन कर रही थी, तभी जेम्स प्रिंसेप नाम का एक इंडोलॉजिस्ट हुआ करता था, आर्कियोलॉजिस्ट हुआ करता था। उसने डिसाइफर किया और बताया कि ये जो राजा है इसका नाम देवनाम पियदसी है। वो प्राकृत भाषा को पढ़ पाया था। उसने बताया कि ये राजा का नाम देवनाम प्रियदसी है। <clears throat> देवनाम पियदसी का मतलब होता है I am beloved of gods, मैं देवों का प्रिय हूँ। आगे चलकर एक मास्की एडिक्ट मिलता है कर्नाटक में। मास्की एडिक्ट और दो तीन एडिक्ट और हैं, उदय गोलम है, सन्नति है, उन सबसे पता लगता है कि ये जो देवनाम पियदसी है बेसिकली ये अशोक है। तो मास्की एडिक्ट में अशोक अपना रियल नाम इस्तेमाल करता है। It was in Maski edict and three more where Ashoka uses his real name. वैसे अशोक का नाम ज़्यादातर अभिलेखों में अपने आप को देवनाम पियदसी कहता है। तेरहवां शिलालेख सबसे इंपॉर्टेंट माना जाता है। यहाँ पर अशोक कलिंग वॉर के हॉरर्स के बारे में बताता है, बताता है कि मैंने इतने लाख लोगों को मारा है, इतनों को बंदी बनाया है, इसलिए मैंने फैसला किया है कि मैं वॉर छोड़ दूंगा। कभी भी क्वेश्चन आ जाता है किस लेख में अशोक ने बोला है कि मैं वॉरफेयर का रास्ता छोड़ दूंगा, या किस लेख से हमको कलिंग वॉर के हॉरर्स के बारे में पता लगता है, तो आप बोल देंगे थर्टींथ रॉक एडिक्ट। अशोक कहता है मैं शिकार भी जाना छोड़, मैंने शिकार पे भी जाना छोड़ दिया है, जानवरों को नहीं मारा जाना चाहिए, अब मैं तीर्थ यात्राओं पे जाता हूँ। ऐसी ही एक तीर्थ यात्रा करता है वो लुम्बिनी की। लुम्बिनी मतलब गौतम बुद्ध की जन्मभूमि। वहां पर एक अभिलेख जारी करता है, र्यूमिनदेई इंस्क्रिप्शन। लुम्बिनी का मॉडर्न नाम र्यूमिनदेई है, तो इंस्क्रिप्शन का नाम किताब में लिखा मिलेगा र्यूमिनदेई इंस्क्रिप्शन और लुम्बिनी इंस्क्रिप्शन। यहाँ पे वो लिखवाता है क्योंकि ये शाक्य मुनि की बर्थ लैंड है। शाक्य मुनि गौतम बुद्ध को वो यहाँ शाक्य मुनि कहता है। शाक्य उनका कबीला होता था गौतम बुद्ध का। क्योंकि ये शाक्य मुनि की बर्थ ऑफ प्लेस है, इसलिए यहाँ के लोगों को मैं टैक्स में राहत देता हूँ। पूरे भारत में तो मैं एक बटा चार से एक बटा छः उपज का ले लेता हूँ टैक्स, लेकिन यहाँ के लोगों से एक बटा आठ लूँगा, क्योंकि ये लैंड मेरे लिए पायस है, क्योंकि ये शाक्य मुनि की बर्थ प्लेस होती है। तो लुम्बिनी पिलर से हमको पता लगता है कि अशोक लुम्बिनी की यात्रा भी करता है। उसके जो बच्चे हैं उनको वो लंका भेजता है। उसका बेटा महेंद्र और डॉटर संघमित्रा लंका जाते हैं और इस तरीके से Lanka was became, it became centre of Buddhism. इस तरीके से बुद्धिज्म का सेंटर बन जाता है। His son Mahendra and daughter Sanghamitra introduce Buddhism in Sri Lanka. Ashoka ruled over a very very large area. जब तक वो राजा रहा, एक इंच भूमि भी मौर्यन एम्पायर से बाहर नहीं जाती है, बट अपने वो पर्सनल लाइफ में एक पीसफुल राजा के तौर पे जाना जाता है। अशोक को भारतीय भारतीय इतिहास में इस्टेब्लिशमेंट ऑफ पीस के लिए जानते हैं या वॉरफेयर वगैरह के लिए नहीं जानते। इसने एक ही इंपॉर्टेंट वॉर लड़ी है, दैट इज कलिंग वॉर। उसके बाद वो एडमिनिस्ट्रेटर के तौर पे तो सख्त था, लेकिन व्यक्तिगत तौर पे वो अपने शांत हो जाता है और पीस के लिए काम करता है। उसके अभिलेखों में जो लिखे हुए हैं, उसके अभिलेखों को अशोकास धम्मा कहते हैं। अशोकास धम्मा, जो भी उसके अभिलेखों में लिखा हुआ है उसे अशोकास धम्मा कहते हैं, जो लोगों को एक नैतिकता भरा जीवन देने बताने का प्रयास करता है, मतलब एक सोशल कोड ऑफ कंडक्ट जैसी बात बताता है। 232 में अशोक की डेथ हो जाती है। अशोक की डेथ के बाद आखिरी राजा बृहद्रथ हुआ करता है। The last Mauryan king was Brihadratha. इसके बाद सात राजा बदलते हैं, आखिरी राजा बृहद्रथ है। And Brihadratha was killed by his own army general. ये जो बृहद्रथ राजा है ये बहुत क्रूअल राजा हुआ करता है, जनता भी इससे परेशान है, इसलिए जनता मौर्यन आर्मी जनरल के साथ कॉन्स्पिरेसी करती है और मौर्यन आर्मी जनरल का नाम पुष्यमित्र शुंग है। मगध की जनता की मदद से Pushyamitra Shunga killed last Mauryan king Brihadratha. इस तरीके से मगध पे आने वाले पांचवें शासक हो जाते हैं शुंग डायनेस्टी। तो पांचवें शासक शुंग डायनेस्टी हो जाते हैं। ये मौर्यों की हिस्ट्री हुआ करती है शॉर्ट में। मौर्य कल्चर के बारे में जानते हैं। अर्थशास्त्र किताब लिखी थी कौटिल्य ने, विष्णुगुप्त या चाणक्य ने। ये किताब स्टेट क्राफ्ट पे है, पॉलिटी पे है, इकोनॉमिक्स पे नहीं है। अर्थशास्त्र का मतलब इकोनॉमिक्स होता है, but book is on statecraft, polity, राज व्यवस्था पे किताब होती है। इसमें सप्तंग थ्योरी की बात होती है। कौटिल्य कहता है एक राष्ट्र के सात अंग होते हैं, इन सातों अंगों पर विशेष ध्यान दिया जाए वो राष्ट्र लंबे चलते हैं, वो स्ट्रांग होते हैं। सात अंगों की बात करता है। मेगस्थनीज, मेगस्थनीज ने किताब लिखी है इंडिका। मेगस्थनीज बताता है कैसे चलता है मौर्यों का म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन। कभी-कभी क्वेश्चन आ जाता है मौर्यन म्युनिसिपल सिस्टम के बारे में सिर्फ और सिर्फ कौन बताता है, तो आप इसका आंसर देंगे मेगस्थनीज बताता है, इंडिका बताती है। Even Kautilya does, does not say anything about, Arthashastra does not say anything about the municipal system of Mauryas. ये कहता है भारत में, भारत के समाज में सात क्लास होती है जबकि चार होती थी। ये मेगास्थनीज का वर्णन है भारत के बारे में। अशोक ने बहुत सारे पिलर जारी किए थे। अशोक के पिलर टेपर्ड हुआ करते थे, टॉप पे किसी न किसी एनिमल की आकृति होती है और एक पोर्शन होता है जहां पर चार धर्म चक्र होते हैं सर्कमफरेंशियली और बीच में एनिमल की आकृति हुआ करती है। अशोक के बहुत सारे पिलर्स मिलते हैं, लेकिन जो सारनाथ पिलर है वो सबसे इंपॉर्टेंट माना जाता है। सारनाथ पिलर के टॉप पे फोर लॉइंस मिला करते हैं और यही हमारा राष्ट्रीय एम्बलम हो जाता है, जिसमें थोड़ा परिवर्तन अभी हुआ है। जो पार्लियामेंट की बिल्डिंग के ऊपर एम्बलम बनाया गया है वो थोड़ा सा बदलाव कर दिया गया है, वो वही सेम एम्बलम। तो इसमें चार एनिमल्स होते हैं, Bull, horse, elephant and lion, ये दिखाए गए हैं अशोक के सारनाथ पिलर पर। यहीं से हमारा राष्ट्रीय चिन्ह ले लिया जाता है और यहाँ पर इंस्क्रिप्शन लिखे होते हैं, पाथवेज के अलग लगे होते हैं ताकि आम जनता पढ़े। आम जनता तो प्राकृत जानती है, संस्कृत नहीं जानती, इसलिए अशोक ने संस्कृत में लिखवाया, प्राकृत में लिखवाया था। अशोक ने सांची स्तूप बनवाया है, ऐसा कहते हैं मध्य प्रदेश में सांची स्तूप एक सेमिडोमिकल स्ट्रक्चर होता है जो मॉर्टल रिमेन्स के ऊपर बनाया जाता है। ये गेटवे होते हैं और यहाँ पर एक कास्केट होती है, एक छत्र होता है। इसके चक्कर लगाने से ही बताया जाता है कि गौतम बुद्ध को पूजा अर्चना की जाती है। तो स्तूप मतलब जो मॉर्टल रिमेन्स होते हैं, पहले गौतम बुद्ध के बाद में जो बड़े-बड़े सिंबॉलिक बॉडी बन जाते हैं, वहाँ पर उसमें दफनाकर, उसमें मॉर्टल रिमेन्स को रखकर चारों तरफ जो अर्ध गोलाकार स्ट्रक्चर बना देते हैं, इसे स्तूप कहते हैं। सबसे बड़ा स्तूप सांची स्तूप होता है। इससे बड़ा एक स्तूप माना जाता था अमरावती स्तूप, जो डिस्ट्रॉय हो गया, जो सातवाहनों के समय दक्कन में अमरावती में बना था। लेकिन सांची स्तूप सबसे इंपॉर्टेंट स्तूप माना जाता है। विहार क्या होता है बुद्धिज्म में? विहार वो जगह जहां पर मॉन्क्स रहते हैं। स्तूप मतलब किसी बुद्धिस्ट मॉन्क या गौतम बुद्ध की आप बॉडी अवशेष के ऊपर जो अर्धगोलाकार स्ट्रक्चर बनाए थे उसे स्तूप कहते हैं। विहार मतलब जहाँ रहते हैं बुद्धिस्ट मॉन्क, और चैत्य होता है जहाँ वो पूजा अर्चना करते हैं। वो गुफाएं जहाँ पर छोटा स्तूप बना होगा या गौतम बुद्ध की मूर्ति होगी जहाँ पूजा अर्चना करते हैं उसे चैत्य कहते हैं। बुद्धिस्ट टेम्पल को चैत्य कहते हैं। बुद्धिस्ट मॉन्क जहाँ रहते हैं उसे विहार कहते हैं। जैसे अजंता एलोरा है, वो क्या है, विहार भी है और चैत्य भी है। मतलब वहाँ रहते भी थे और वहाँ पर कुछ ऐसे भी हैं जहाँ स्तूप मिल जाएंगे अंदर या मूर्ति मिल जाएगी। ये था Mauryan period. So this is something about the Mauryan. Post Maurya period का मतलब होता है लगभग डेढ़ सौ बीसी से ढाई सौ एडी तक का पीरियड कहलाता है post Mauryan period. Magadh, Magadh में अब पांचवें शासक आ जाते हैं, वो कहलाते हैं पुष्यमित्र शुंगा डायनेस्टी। चौथे तो मगध थे, मौर्यंस थे, पांचवें शुंगा डायनेस्टी। शुंगा डायनेस्टी का फाउंडर था पुष्यमित्र शुंग, जिसने बृहद्रथ को किल किया था, जो लास्ट मौर्यन किंग था। इसके समय में अश्वमेध सेक्रीफाइस होता है, अश्वमेध सेक्रीफाइस करता है। इस यज्ञ को संपन्न कराने वाला था एक पतंजलि नाम का पुरोहित। Patanjali lived in the time of which dynasty? तो आप बोलेंगे शुंगा डायनेस्टी। पतंजलि जाना जाता है दो किताबों के लिए, योग सूत्र और महाभाष्य। योग सिस्टम के बारे में किताब लिखी है संस्कृत में, किसने? पतंजलि ने, योग सूत्र। महाभाष्य क्या है? भाष्य माने होता है टीका टिप्पणी। Mahabhashya is a commentary on Ashtadhyayi, eight chapters written by Panini. Ashtadhyayi eight chapters, ये काफी पहले लिखी थी पाणिनि ने। It is a book on Sanskrit grammar. Sanskrit grammar की किताब होती है अष्टाध्यायी। उसी पर बाद में जाकर जो टीका टिप्पणी लिखी थी, उस टीका टिप्पणी का नाम महाभाष्य है। ये लिखता है पतंजलि। तो इस समय कुछ हुआ करता है Patanjali in the time of Pushyamitra Shunga. और आखिरी शासक जो थे मगध के छठे, वो थे कान्व डायनेस्टी, और कान्वों के साथ खत्म हो जाती है मगध एम्पायर। तो मगध एम्पायर के पहले शासक Haryanka dynasty, second Shishunaga, third Nanda, fourth Maurya. Maurya के बाद डिक्लाइन के डिक्लाइन के समय फिर एक शुंग होते हैं और शुंग के बाद लास्ट होते हैं कान्व डायनेस्टी। तो ये तो मगध खत्म हो जाता है। उधर अशोक के बाद, मौर्यों के बाद नॉर्थ इंडिया में आ जाते हैं फॉरेन डायनेस्टीज। यहाँ पर थे शुंग वगैरह, यहाँ फॉरेन डायनेस्टी आ जाते हैं। फॉरेन डायनेस्टी में पहले थे इंडो ग्रीक्स। ये क्योंकि इंडियन सेटअप में नॉर्थ वेस्ट इंडिया में पहले से रह रहे थे तो इसलिए इनको इंडो ग्रीक्स कहा जाता है। <coughs> इनका एक किंग हुआ करता है मिलिंदर, जिसका भारतीय किताबों में नाम मिलिंद मिलता है। ये बुद्धिज्म का फॉलोअर बनना चाहता है, लेकिन बुद्धिज्म का फॉलोअर बनने से पहले बुद्धिज्म के बारे में ये जानना चाहता है, इसलिए बहुत सारे प्रश्न करता है एक मॉन्क नागसेन से। नागसेन से बुद्धिस्ट फिलोसफी के बारे में बताता है कि जो वार्तालाप हुआ था इंडो ग्रीक राजा ना, मिलिंद या मिनिंदर के बीच में और नागसेन नामक बुद्धिस्ट मॉन्क के बीच में, इस किताब को कह देते हैं मिलिंद पन्हो, पाली भाषा में है। मिलिंद पन्हो का मतलब होता है क्वेश्चंस ऑफ मिलिंद, मतलब जो बताया नागसेन ने वो उसकी समझ में आया और फिर वो बुद्धिज्म का फॉलोअर बन जाता है। मिलिंद पन्हो पाली भाषा में मतलब होता है मिलिंद के प्रश्न। इसी समय ग्रीक राजाओं के कोर्ट से एक एम्बेसडर भारत आता है जिसका नाम था हेलियोडोरस। हेलियोडोरस आता है विदिशा, मध्य प्रदेश, शुंगा कोर्ट के, उस समय शुंगा रूल कर रहे हैं यहाँ पर। हेलियोडोरस यहाँ पर आता है विदिशा में बेस नगर नामक जगह पर वो एक गरुड़ स्तंभ स्थापित करता है। गरुड़ उसके टॉप पे लगा हुआ था, वो टूट चुका है, और गरुड़ स्तंभ पे जो लेख लिखा है उस पर उसको पढ़ के पता लगता है कि जो ग्रीक एम्बेसडर हेलियोडोरस है ये वैष्णव धर्म फॉलो करने लगा है। ये पिलर गरुड़ ध्वज कहलाता है, ये विदिशा में मिल जाता है बेस ना, ना, नगर नामक जगह पर। ये पिलर ये बताता है ये ग्रीक एम्बेसडर वैष्णव धर्म फॉलो करने लगा है। ये भी ग्रीक राजाओं की कोर्ट से आया था और शुंगा कोर्ट में आया है, यहाँ से यहाँ पहुंचा है। सेकंड नंबर पे आते हैं शाकाज। गुजरात में इस समय रूल कर रहे हैं शाकाज। इस समय शाखाओं की बहुत सारी ब्रांचेज हैं, लंबे समय में चली है वो गुजरात वाली है। इनका सबसे इंपॉर्टेंट राजा रुद्रदमन वन है जो 150 एडी के आसपास रूल कर रहा है गुजरात में, सौराष्ट्र में। इसने जारी किया है जूनागढ़ अभिलेख, जो संस्कृत में लिखा हुआ पहला इंपॉर्टेंट अभिलेख है भारत में। भारतीय इतिहास का the first inscription in the purest form of Sanskrit was Junagadh inscription issued by a king of foreign dynasty called Rudradaman one. It was the first in pure Sanskrit. इसमें ये एक सुदर्शन लेख की बात करता है। ये कहता है कभी चंद्रगुप्त मौर्य नाम के राजा ने गुजरात में इरिगेशन के लिए एक लेक बनवाई थी जिसका नाम सुदर्शन लेक है। ये it is the only lake for irrigation in the Saurashtra region. ये इसके बारे में उल्लेख करता है अपने जूनागढ़ अभिलेख में।
इसी लेक पे आगे चलकर अशोक ने एक एम्बैंकमेंट बनवाया है और मैं इसका रिपेयरमेंट करा रहा हूँ। तो सुदर्शन लेक बहुत इंपॉर्टेंट लेक हो जाती है, जिसके बारे में जूनागढ़ अभिलेख में लिखा है। इसी से पता लगता है कि इसको बनवाया था चंद्रगुप्त मौर्य ने, इसमें एम्बैंकमेंट बनवाया है अशोक ने और इसका रिपेयरमेंट कराता है खुद Rudradaman one. It is the only source of irrigation in this arid land, वो कहता है ये सूखी ज़मीन है, यहाँ पर जो इरिगेशन का सोर्स ये यही हुआ करती है। रुद्रदमन के बाद ये जो शाखाओं के बाद एक छोटे मोटे शासक आते हैं पार्थियन, ये इनको बहुत बड़े शासक नहीं थे। और चौथे नंबर पे आते हैं कुषाण डायनेस्टी। कुषाण डायनेस्टी का जो एक शासक था जिसका नाम था विम कैटफिसिस। विम कैटफिसिस, विम कैटफिसिस को कैटफिसिस टू भी कह देते हैं। इसने बहुत सारे सोने के सिक्के जारी किए हैं। इसके सोने के सिक्के पर लॉर्ड शिव को उनके बुल नंदी और त्रिशूल के साथ दिखाया गया है। इससे ये जाहिर होता है शायद ये कुषाण जो बाहर सेंट्रल एशिया की तरफ से आए हैं, ये भी शायद भारतीय धर्म फॉलो करने लगे हैं। किस फॉरेन डायनेस्टी के राजा के सिक्कों पर लॉर्ड शिव को त्रिशूल के साथ दिखाया गया, तो आप बोलेंगे विमा कैटफिस, जो कुषाण डायनेस्टी का राजा होता है। इसके बाद आता है कनिष्क वन। सबसे इंपॉर्टेंट राजा इन सभी में कनिष्क वन होता है, जो 78 एडी में पुरुषपुर में अपना राज्याभिषेक शुरू करता है, अपना शासन शुरू करता है। पुरुषपुर को आजकल पेशावर कहते हैं पाकिस्तान में। और 78 एडी शक संवत मानी जाती है। 78 एडी से सबसे इंपॉर्टेंट कैलेंडर शुरू होता है शक संवत, शाका एरा 78। यही जो कैलेंडर है ये भारतीय संवतों में सबसे इंपॉर्टेंट संवत जो भारत सरकार मान्यता प्रदान करती है, दैट इज शक संवत। सारे भारतीय सरकार के दस्तावेजों पर शक संवत का कैलेंडर ईयर अंकित होता है। इससे पहले की जो संवत थी वो थी विक्रम संवत। विक्रम संवत 57 बीसी में किसी विक्रमादित्य नाम के राजा ने शुरू की थी। उसके बाद एक शक संवत आती है 78 एडी में। माना जाता है इसे शुरू करने वाला कनिष्क ही था। क्यों शक संवत कहते हैं हमको पता नहीं है। ये सब बातें हम डिस्कस क्लास में कर चुके हैं। इसके बाद इसी समय कनिष्क की कोर्ट में हुआ करता है एक वसुमित्र। वसुमित्र नाम का एक बुद्धिस्ट मॉन्क हुआ करता है in the time of Kanishka, जो चौथी बुद्धिस्ट काउंसिल का अध्यक्ष भी था। इसी समय एक अश्वघोष नाम का बुद्धिस्ट मॉन्क भी होता है जिसने बुद्ध चरित लिखी है। इसने बुद्ध चरित नाम की किताब लिखी है, बुद्ध की जीवनी लिखी है संस्कृत भाषा में। वैसे तो किताबें सब पाली में थी, लेकिन अश्वघोष नाम के बुद्धिस्ट मॉन्क ने गौतम बुद्ध की जीवनी लिखी है संस्कृत में। किताब का नाम बुद्ध चरित है। कनिष्क के समय ही होता है एक चरक नाम का, चरक एक चरक हुआ करता है कनिष्क के समय। चरक, चरक ने जो मैं फिजिशियन था उसने मेडिकल प्रिस्क्रिप्शंस दिए हैं। He lived in the time of Kanishka. Kanishka के समय होता है एक चरित। आगे चल के मिलेगा एक सुश्रुत।
आगे चल के मिलेगा एक सुश्रुत। ये काफ़ी बाद में होता है, गुप्ता पीरियड से थोड़ा पहले होता है, बट कनिष्क के समय नहीं था। सुश्रुत जाना जाता है सर्जरी के लिए। इसने किताब लिखी थी सुश्रुत संहिता, इसने लिखी थी Charak Samhita. Charak Samhita is a book on medicine and Sushruta Samhita is a book on surgery. Sushruta wrote Sushruta Samhita in Sanskrit. He belongs to the period of Kanishka, but he does not belong to the period of Kanishka. Kanishka के समय एक आर्ट डेवलप होती है, इसे गांधार कला कहते हैं। गांधार आर्ट, गांधार आर्ट वो आर्ट है जो उत्तर पश्चिम भारत की आर्ट है, जिसके थीम तो भारतीय है लेकिन स्टाइल ग्रीक है। मुद्दे सारे के सारे भारतीय हैं लेकिन बनाने का तरीका ग्रीक होता है। मतलब मुद्दे भारतीयों में भी मुद्दे सारे के सारे बुद्धिस्ट हैं और बनाने का तरीका ग्रीक है। यूरोपियंस ने जो यहाँ पर आर्ट डेवलप की, स्टाइल यूरोपियन है, ग्रीक है, लेकिन मुद्दे जो है वो भारतीय, उसे गांधार कला कहते हैं। गांधार कला के लिए कहा जाता है an artist of this style has mind of an Indian but hands of a Greek. उसकी सोच तो भारतीय है, हाथ उसके ग्रीक के हैं, मतलब बनाने का तरीका, फीचर्स ग्रीक हैं। गौतम बुद्ध की जितनी भी मूर्तियां सबसे पहले मिली हैं गांधार वगैरह में, उत्तर पश्चिम भारत में, पाकिस्तान वगैरह में, वहाँ वो आपको यूरोपियन फीचर्स में ही दिखाई देंगे, उसे गांधार कला कहते हैं। इसी पोस्ट मॉडर्न ये हुआ करते हैं फॉरेन डायनेस्टी। इसी समय कलिंग में होती है एक चेदी डायनेस्टी, एक हुआ करती है चेदी डायनेस्टी, जिसका राजा होता है खारवेल। ये अशोक के बाद अगर कलिंग के बारे में किसी के बारे में पता लगता है कलिंग के संदर्भ में, तो वो था एक खारवेल नाम का राजा, जो डायनेस्टी का नाम था चेदी एरिया है, महा महामेघवर्मन डायनेस्टी भी कह देते हैं, चेदी भी कह देते हैं। महामेघवर्मन डायनेस्टी है और राजा का नाम खारवेल है। और ये एक अभिलेख जारी करता है हाथी गुम्फा, हाथी गुम्फा इंस्क्रिप्शन ये हमको मिल जाता है गुजरात भुवनेश्वर के आसपास। भुवनेश्वर के आसपास हाथी गुम्फा इंस्क्रिप्शन में राजा खारवेल के बारे में लिखा हुआ है। तो ये कलिंग का एक राजा था जो मौर्यों के बाद कलिंग में रूल करता है। महामेघवर्मन डायनेस्टी है, चेदी डायनेस्टी भी कह देते हैं, इस एरिया में रूल करता है। राजा का नाम खारवेल हुआ करता है। ये थे पोस्ट मौर्य पीरियड के कुछ। इसके बाद अगला टॉपिक आ जाएगा गुप्ता डायनेस्टी। अगले लेक्चर में हम लोग कवर करेंगे गुप्ता डायनेस्टी और एंशिएंट इंडिया को ख़त्म कर देंगे। उसके बाद फटाफट हम मेडिवल इंडिया ले लेंगे। चलिए, thanks a lot for watching this video, thank you very much. Like करिए, आगे बढ़ाइए, सब्सक्राइब कीजिए, चैनल को आगे बढ़ाइए। Thank you very much for watching this video.